आप सबको मेरा नमस्ते ये सेशन में मैं आपको एने मतलब बच्छों में वह करनी है और प्रेग्नेन मों के लिए क्रियाय करनी है उसके बारे में थोड़ा आपको बताऊंगी सबसे पहले तो pregnant mothers के लिए हम लोग को क्या क्रियाए करनी है क्या महत्व पुर्ण पोशन क्रियाए है जिससे बचे का वजन बहुत अच्छी तरह प्रूटीन में बढ़ेगा यहां एक तो है आपको सबसे पहले मातता को पोशन में बढ़ाना है तो पोशन में चैनाम प्रकार ची 602 अधरya है वहीं अपको माको बब आप को कि ऊस्चों आप था मा के बड़ाना है, मेरे लक्पा करना है माग बाड़ाना में, मेरे उस्पीरियN grasses से मैं लगपक 78 ग्रामलों क्रोटीन करना की हार न्यद्ध करना है mix 3 इतनी कठोड लेने है, जो अंकूरत है, इतने लेने है, तो आपको यह सारा गिन के आपको मा को दिखाना पड़ेगा, मैं इनफेक्ट आपको IAC चार्ट जो हम लोग ने बनाए हुए, बहुत अच्छे से चार्ट बनाए हुए, वो चार्ट के माधियम से भी मैं आपको दिखाऊंगी कि कैसे कैसे मा को यह सब सिखाना है, ठीक है, तो यह तो होगे आपकी पहली पोशन करिया, कि मा को पूरा जो है, आयन रिच खाना है, लो रिच खाना है, जिसे आपने सब तो अभी सिखा हुआ है, कैल्शिम है, फॉलिक असिर है, फॉलेट है, तो वो कौन से कौन से खाने में ज्यादा होगा, B12 है, अलग अलग जो है, टाइप 1, प्रकार 1 और प्रकार 2, दोनों के बारे में माता को स समझाना है, दूसरा है कि जो अच्छी चर्बी है, वो बहुत ही ज़रूरी है, बच्चे के मेदू के लिए, बच्चे के मस्तिक के लिए, ठीक है, उसका जो ब्रेइन बढ़ रहा है, जो टाइप 2 का जो असेंशिल फैटी असेट है, ओमेगा 3, ठीक है, तो ओमेगा 3 मा को बहुत ही ज़रूरी है, तो आपको बठाना है, अच्छी चर्बी, जो है कोलेस्ट्रोल होता है, बच्चे के स्पाइन के लिए और बच्चे के जो न्यूरु नियूर सेल्स ग्यान तनतु है उसकी पेशीया है उसमें कॉलेस्ट्रब महातो पुर्ण काम करता है तो आपको मायद बोलना है कि घर में तो खीकि यह मकन फो भी का ही डूध्य गहीं है वह माको लेना है दूध्य आझसे चरब धाया निकाल नहीं है उसके बारे में भी मैंने अच्छा tutorial बनाया हुआ है, iron folic acid है और फिर of course calcium भी लेना है, तो भी आपको ध्यान में रखना है कि जैसे वो pregnant हो रहे हैं, तो अपने प्रोटोकॉल के हिसाब से उसको वो सब दवाईया भी देनी है, ठीक है, तीसरा जो है कारियो वो है आपका iodine-yuk meat, तो iodine होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि अगर iodine कम होगा, तो बचों में IQ में problem हो सकता है, उसके जो IQ है, जो मस्तिक हो सकता है, उसके growth में भी विकास में भी problem हो सकता है, तो मा को बोलना है कि जबी भी वो meat इस्तेमाल करें, तो उसमें iodine-yodized salt होना बहुत ही जरूरी है, चौता हमारा कार्य जो हम लोग को करना है, वो जैसे ही pregnant mothers deliver होई, तो delivery के बाद तुरंती एक घंटे में ही, एक घंटे की रात देखने की जरूरत नहीं, जैसे बच्चा पैदा हो, उसको तुरंती मा के स्तन पे लगाना है, तो बच्चे को breast crawl कराना है, वो भी मैंने आप को अलड़ी बताया हुआ है कि कैसे breast crawl करना है, तो वो आपको मा को पहले से ज्यान देना है, जानकारी देनी कि breast crawl क्या होता है, ठीक है, और डॉक्टर से भी और A&M जो है, उनको भी आपको बताना है कि बच्चे को breast crawl कराए, एक पार वो दूद्ध पिलाना चालो कर दिया, तो अपको जैसे PNC वाड में आती है तो आपको इसको सिखाना है, क्योंकि हम लोग को मालूम है कि सब क्यासे कराना है, कराना है, क्यों कैसे कराना है, वो नहीं मालूम, जैसे आपको भी बताचलेगा कि हम लोग भी beaucoup सारे अग्नाता है, तो मा को cross-cadled hold, side-line hold, और अलग- यहां पर नंदुरपार और बहुत सारे अलग अलग जगा में दूसरा एक है हमारा ये है मा को बोलना है कि छे मैने तक सिर्फ बच्चे को अपना ही दूद पिलाए उपर का पानी भी नहीं गुट्टी भी नहीं कुछ भी नहीं दूद नहीं, तो बच्चे को शिसर्फ पातो दूदष को देना है तो आप मां को बच्चे को नहीं लुस्त नहीं बहुत सारी मदद ऐसी समझती है कि अगर बच्चे को जुलाब हुआ तो मैं दूद दूँगे तो उसको ज्यादा जुलाब होंगे वह गलत मिथ्या है मा को समझाना है कि जितना उसका पानी जा रहा है उसके जुलाब से तो मा अपना दूद के द्वारा पानी नहीं अपना प्रोकीन देगी चरबी देगी सारा जो 40 तरके ततों है वह दूद के माधियम सजाएगा तो दूद बिलकुल बन नहीं करना है और चालू करना है और जिंक भी देना है आपको तो जिंक पी एसी में मिलता ही होगा तो जिंक भी बच्चे को देना है दो हफसे का कोर्स है तो मदर को कोर्स खतम करना है बच्चे के लिए छे मेने का बच्चा अगर हो गया तो अभी छे मेने के बाद बच्चे को फुरक आहार चालू करना है ताइम पर चालू करना है मैं हमेशा बताते रहते हूं कि कैसे चालू करना है कितना देना है कितनी बार देना है कैसे consistency होनी चाहिए गाड़ा कितना होना चाहिए वो उसकी राह देखनी है, 6 महीने के बाद ही उसको complimentary feeding मतलब पुरकार देना है, लेकिन उसकी जो सला है वो आप 5 महीने पर चालू कर सकते हो, मा को सारे जो हम लोग ने protein powders जो बनाए होए अच्छे जो प्रकार एक और प्रकार दो के जो powders जो अपने वीडियो में देखने वाले ह आप को बताना है मा को कैसे वो घर पे बना सकती है दूसरा जो है वो है छे मिने के बाद अगर बच्चे को जुलाब हुआ तो 6 मिने के बाद बच्चे को ORS देना है जिंक देना है उसको बच्चे को मा का दूद चालू रखना है ठीक है और खाना जो है जो बच्चा जो fruit juice नहीं देना है, fruit juice से उसे बच्चे को ज्यादा जुलाब होगा, वैसे भी हम fruit juice रेकमेंड नहीं करते हैं, लेकिन जो fruits है, fruits ज्यादा मत दो, तोड़ा सा केला चलेगा, लेकिन जो अच्छा सा जो आहार है, अंडा है, दही है, खिचडी है, वो सब आपको बच्चे को डेफ विटामिन A की डोस जो कवर्मेंट में मिल रहे हैं, तो आपको ध्यान से उसको देना है, आयन जो है, जो हफते में दो बार बच्चे को छे मेने के बाद दिया जाता है, वो भी बच्चे को देना है, आपको वो भी ध्यान में रखना है, कि उसको आयन की डोस मिले हफते में जल्ली से निकालना है एक लास्ट महत्वपुर्ण कार्या है जो हम लोग को ध्यान में रखना है दूसरा कि अगर बच्छा बिमार है तो बिमारी के टाइमें तो बच्छा वो खाना जादा नहीं काएगा लेकिन जैसे जैसे वो बिमारी से बहार निकल रहा है तभी बच्छे बहुत भूका है तभी आपको इसको देड़ गुना खाना देना है लेकिन कैसे खाना देना है जिसमें प्रकार 2 के जो नुट्रिइंट है जो पोषक तत्व है प्रकार 2 के वो ज्यादा होने चाहिए क्योंकि एक हफता देड़ हफता बच्छे का वजन नहीं बढ़ता है ब आपको बच्छे को ज़्यादा देने है मतलब उसमें तो ओगे आपका प्रोटीन चरबी मेगनीशन वाला पोटैशिम वाला इस जैंक वाला खाना जो आपने अब और अलड़ेज सिखा हूआ होगा तो वह आपको वह आपको बच्चे को ज्यादा देना है ठीक है तो यह त गरोदर महिलान साथी अत्यावशक पोशन क्रिया यावरील स्पोकन ट्युटोरियल मधे आपले स्वागता है या ट्युटोरियल मधे आपन शिक्ना राहोद गर्भधारने दर्म्यान पोशक तत्वानची गरज गर्भधारने दर्म्यान अत्यावशक पोशन क्रिया ENA ला अत्यावशक पोशनक्रिया मनु नहीं ओलखले जाते ENA हा महिला आणी मुलांची पोशक विशक स्थिती सुधार्नेचा दुरुष्टिको ना हे गर्भधारने दर्म्यान स्त्रीचा शरीरात शारीरीक आणी हार्मोनल बदल होतात तीचा पोश्टिक आहाराचा गर्जाही वालतात या कालात पोश्टिक आहार हे आई अनी बालाचा अरोग्या साथी महतवाचे असते आई चा पोटातिल बाल पोशना साथी त्याचा आई वर अवलम्बुन असते गरोदर पणापासुन ते बाल दोन वरिशांचे होई पर्यंतचा काल हाँ पहिल्या एक हजार दिवसांचा अस्तो या कालात वाड आणी मानसिक विकास जपाट्याने होतास्तो हे बालाचे आणी आईचे आत्ताचे आणी पुढिल आरोग्य देखिल ठरवते पुष्टी काहरा मुळे आईला होनारी मल मल आणी अशक्तपना पासुन तिला आरा मिलतो हे गर्भाचा मेंदुचा विकासास मदद करते या मुळे बालान मधे जन्मा पासुन असनार्या आजारांचा धोका आणी आई मधे असलेला अशक्तपना कमी होतो चला पोशक तत्वान बद्दल आणी गरोदरपनाचा कालातिल अत्यावशक पोशन क्रिया या बद्दल बोलुया गरोदरपनात अनेक पोशक घटक गरजेचे अस्तात प्रथिने हे त्यापई की एक आहे प्रथिनांची गरज पूर्ण करण्या साथी प्रथिनांनी सम्रुद्ध अन्न खान्याचा सल्ला दिला जातू मास, मासे, कोम्डी आणी अंडी या मधे प्रथिने अतिशे जास्त प्रमानात आहे कडधानने, शेंगा, बेदाने, बिया, दूद आणी दूधाचे पदार्थ या मधे देखिल चांगल्या प्रमानात प्रथिने आहेत अत्यावशक फैटी एस्टिड देखिल गरोधर पनात गरजेचे असतात त्यानना चांगली चर्बी देखिल मंतात उदा हर्णार्थ DHA आणी EPA, मासे, बेदाने आणी बिया यान मधे चांगले फैटी आसिड आहेत आता पाहुयात गरोधर पनात आवशक असलेले इतर पोशक तत्वे फोलेट हे DNA संसलेशना साथी आणी गरभाचा पेशिन चा विकासा साथी गरजेचे आहे हे लाहान मुलान मधिल नियूरल ट्यूब दोशकमी करने साथी देखिल मदद करते गरोधर पनात रोच्चा आहारात फोलेट चा समावेश करने गरजेचे आहे मोड, हिर्व्या पाले भाजा आणी कोमडीचे कालीच या मधे चांगले प्रमानात फोलेट अस्ते गरोधर पनात फोलेट सोबत लोह देखिल खूप महत वाचे अस्ते लाल रक्त पेशीन चा निर्मिती साथी लोह गरजेचे आहे हे सम्पूर्ण शरीरात ओक्सीजन वाहु नेन्या साथी मदद करते गरोधर पनात रक्ताचे प्रमान वाढते त्या मुले महिलान ना मोठ्या प्रमानात लोहाची गरज भासते हे वाढत्या गर्भाचा गरजा पूर्ण कर्णया साथी मदद करते गर्भा मधे लोह साथवले जाते जे प्रसुती नंतर वापर तायेते लोहाचा कमतरते मुले अशक्त पना येव शक्तो अशक्तपणा येवने महनुन आहारात लोहाने सम्रुद्ध पदार्थांचा समाविश करावा कोमडी किम्वा बकरीचे कालीज भेजा, रुधे हे लोहाचे चांगले स्त्रोत आहेत सीफूड, अंडी आनि गार्डन क्रेस बिया ही इतर उदाहरने आहेत शेंगा, हिर्व्या पाले भाजा आनि बियान मधे देखिल लोह उपलब्ध अस्ते हलद आनि धन्या मधे ही काही प्रमानात लोह अस्ते अशक्तपणा परजीवी आनि जन्तान मुले देखिल ये उशक्तो हे होँ नेमनुन गर्भवती महिले ने जन्तनाशक आउशद घ्यावे दुसर्या तीमाहित जन्तनाशक आउशदाचा एक डोस घेन्याचे सांगितले जाते लक्षा ठेवा, जेवना सोबत चाहा आनि कॉफी प्यू ने या मुले लोह शोशनात अड़ थला ये विशेश मंजे कजीवन सत्व आपल्या शरीरात लोहाचे शोशन सुधारते त्या साथी लोहाने सम्रुद्ध अन्न आणि कजीवन सत्व असलेले पूरक अन्न खावे आवला, टोमेटो, पेरू हे कजीवन सत्वाने सम्रुद्ध स्त्रोताहेत गरोदर पनात लोहा नी फोलेट ची गरज वाड़ते केवल आहार या गरजा पूर्ण करू शकत नाही मनुन आयन फॉलिक एसिड पूरक टॉनिक ची शिफारस केली जाते तथा पी प्रसव पूर्व पूरक आहार निरोगी आहराची जागा घेत नाही गरभधारने पूर्वी आणि गरभधारने दर्म्यान प्रसव पूर्व पूरक आहार घेतला जातो गरभवती महिलानी आरोग्य कर्मचार्यान कडून आयन फॉलिक एसिड चा गोल्या घ्याव्यात या गोल्या अंगन्वाडी केंद्राद्वारे पुरवल्या जातात मल-मल आणि अस्वस्थता टार्णया साथी जेवना नंतर दोन तासानी गोल्या घ्याव्यात काही वेला या गोल्या खाल्या नंतर तिला शवचात काले मल यव शकते जुलाब किम्मा बद्ध कोष्ठता देखिल हो शकते मात्र ही लक्षने काही दिवसानी बरी होतात तसेच आयरन फॉलिक असिरची गोली कैल्शियमचा गोल्यान सोबत घ्यू ने ती सकाली आणि संध्याकाली डोस मनुन घ्यावी कैल्शियम हे गर्भधारने दर्म्यान आवशक असलेले आणखी एक महत्वाचे पोशक्ततवा है गर्भवती महिलान मदे कैल्शियमचा कमतरते मुले उच्च रक्ततदाब होतो त्या मुले हाता पायानना सुजेते कमतरता टार्णया साथी तीने रोजच्चा आहा रात दूद आणि दुधाचा पदार्थांचा समाविशकरावा बिया, बेदाने, हिर्वया पाले भाजा आणि सुख्या माशान मधे ही कैल्शियम अस्ते गर्भधार्ने दर्म्यान आणि गर्भधार्ने नंतर कैल्शियम पुरक टॉनिक ची देखिल शिफारस केली जाते कैल्शियम च्या गोल्या ICDS केंद्रा कडून आणि प्राथमिक आरोग्य केंद्रा कडून पुरवल्य जातात ICDS ही एकात्मीक बाल विकास सेवा आहे परियंत दिल्या जातात गोल्या दिवसातुन दोंदा घेने आवश्य काहे अति कैल्शियम लोह शोष्या स्प्रतिबंध करते त्या मुले दोन कैल्शियम चा गोल्या एकत्र खाव नेत न्याहारी किमवा दुपार चा जेवनानंतर एक गोली घ्यावी दुसरी गोली संध्याकालचा नाश्ता किमवा रात्रीचा जेवनानंतर घेव शकता रिकाम्या पोटी कैल्शियम चा गोल्या खाव नका कारण त्या मुले जठर दाह होईल जठर दाह ही पोटाचा आवरणाची जलजल आहे महत्वाची भूमीका बजावनारे आणखी एक पोशक्तत्वमंजे आयोडिन आयुष्याचा सर्वत अप्यावर चांगल्या आरुग्या साथी आयोडिन अवशक अस्ते आयोडिन शरीरात नीट साथलता येत नाही त्या मुले रोज कमी प्रमानात आयोडिन ची अवशक्ता अस्ते मासे, कोलंब्या, दूद, चीज आणी आयोडिन युक्त मीट हे आयोडिन चे चांगल्यस्तरोता हेत आयोडिन ची कमतरता टाल्नया साथी आयोडिन युक्त मीट वापरावे आयोडिन युक्त मीट स्थानिक बाजारात सहज उपलबधा है आयोडिन युक्त मीट वापरताना काही खबरदारी घ्यावी ते स्वैंपाकाचा शेवटी टाकावे आयोडिन युक्त मीट उष्णता आणी प्रकाशास सव्वेदन शिलस्ते उश्नत आणी प्रकाशाचा अती संपरका मुले मीठा तील आयोडिन नश्ट होँ शकते मनुन ते घट्ट जाकन असलेल्या गड़त डब्यामदे ठेवावे गरोदर पणात महत्वाची भूमी का बजावनारे इतर पोशक घटक मंजे कोलीन आणी जिंक जीवन सत्व B12 आणी मागनेशियम हे देखिल महत्वाची आहे कोलीन, फोलेट आणी जीवन सत्व B12 मिलून निूरल ट्यूब डिफेक्ट्स कमी करतात निूरल ट्यूब डिफेक्ट्स हे जन्मजाद दोशाहेत जे मेंदु आनी पाठी चा कन्यावर परिणाम करतात मेंदु चा विकासा साथी कोलीन देखिल आवश्यक आहे तर जिंक गर्भाचा विकासात मदद करते या पोशक तत्वान बद्दल अधिक माहिती इतर ट्यूटोरियल मदे स्पष्टके लिया हे कृपया या पोशक तत्वान साथी स्वतंत्र ट्यूटोरियल पहा उदा हरनार्थ प्रथिनेचे महत्व कोलीन आणि फोलेटचे महत्व तसेच काल्सियमचे महत्व आणि बीटवेवचे महत्व देखिल पहा आई आणि बालाचा अरोग्या साथी निरोगी आहार महत्वाचा आहे आईचा आहारात विविद खाद्य गटांचा समावेशसावा पहिला अन्न गट मंजे धान्य, मुले, पांध्रा कंद आणी केली दूसर्या गटात कलधाने आणी बेदाने आणी बिया यांचा तीसरा गटा हे चवथा गट दुधाचा हे माउस, चीकन आणी मासे हां पाचवा गटा हे सहावा गटा हे अंडी गडद हिर्व्या पाले भाजा हां सात्वा गटा हे आठवा गट मंजे अजीवन सत्वाने सम्रुद्ध भाजा इतर भाजा आणी फळे नव्या आणी दाहव्या गटाता हेत तिने रोच्चा अहारात कमीत कमी सहाखाध्यगट समाविष्ट केले पाहिजेत या गटान मधुन तिने प्रथिने असलेले अन्न गटाचा आणी चांगले चर्बी युकता अहाराचा समाविष्ट केला पाहिजे तिने पिष्टमय अन्नाचा वापर कमी गरावा पोशक तत्वान बरोबरच पाणी पिने देखिल महत वाचे आहे दर्रोज कीमान आठ ग्लास तरी पाणी पिन्याची शिफारस केली जाते प्रक्रिया केलेले साखर युक्त, खारट अन्न आणी कैफिन युक्त पेए टालावित दारुपिने आणी धुम्रपान देखिल बिलकुल करूने या टुटोरियल मधे सांगीत लेला सर्व पोशन करिया लक्षा ठेवा ते आरोग्य दाई गर्भधारने साथी आणी गर्भाचा विकासा साथी महत वाचे आहेत या सह आपन या टुटोरियल चा समापति कड़े पोहचलु आहोत सह भागा बद्दल धन्यवाद मुलान साथी अत्यावश्यक पोशन क्रिया यावरिल स्पोकन टुटोरियल मधे आपले स्वागता है या टुटोरियल मधे आपन कुपोशन टालने साथी सर्वोत्तम उपायत जानून घेना रहोत आवश्यक पोशनक्रिया या कुपोशनाचा सामना करण्या साथी प्रति बंधात्मक दुरश्टी को नाहेत त्या पहिल्या 1200 मध्य आवश्यक आहेत पहिल्या 1200 ची सुरवात गर्भधार्ने पासुन ते बालाचा दुसर्या वाड्यूसा परियन्त असते ENA ला आत्यावशक पोशन क्रिया मनु नही ओलकले जाते नवजाज शिशू साथी प्रथम ENA कर्ण्याने गर्भनाल बंद कर्ण्यास उशिर होतो प्रसुती नंतर लगेचच नाल कापू ने नर्सला प्रथम नालेचे स्पंदन किम्वा ठोके जानवले पाहिजे जेम्हा ते स्पंदन ठामते तेम्हा नाल कापली पाहिजे गर्भनाल बंद कर्ण्यास विलंब केल्यास नाल आणी बाला मधे रक्त प्रवाह होँ शक्तो या मुले पहिल्या साहा महिन्यात बाला मधे लोहाचे प्रमान सुधारू शक्ते असे केल्याने या महिन्यात बाला मधे अशक्तपना टालता येतो नाल बंद केल्यानंतर बालाला स्थनपान केले पाहिजे असे करन्या साथी बालाला आईचा उग्डिया ओटी पोटी वर ठेवले पाहिजे बालाचा जन्म उपजद आहार देन्याचा वर्तनाने होतु या वर्तनाने ते आईचे स्थन शोदून स्थनपान सुरू करते या संपूर्ण प्रक्रियेला ब्रेस्ट क्रॉल महनतात ब्रेस्ट क्रॉल बद्दल आणखी एक ट्युटोरियल मधे स्पश्ट केले आहे कृपया या ट्युटोरियल साथी आमचा संके स्थळाला ब्रेट द्या जन्मान अंतर एक तासाचा आत स्थनपान सुरू करने महत वाचे आहे पहिल्या दुधाला प्रथम स्थन्य कोलोस्ट्रम महनतात नवजात मुला साथी पोशक तत्वांचा हा प्राथम इक स्त्रोता हे प्रथम स्तन्य मधे समसर्गाशे लड़नारे घटक आणी चांगली चर्बी असते आईचे दूध हे बाला साथी अजिवन सत्वाचे पहिले स्त्रोता हे निरोगी डोल्यान साथी आणी रोगप्रतिकार शक्ती साथी अजिवन सत्व आवशक आहे पहल्या सहा महिन्या साथी आईचे दूर अजीवन सत्वाची आवशक्ता पूर्ण करन्या साथी पूरे से आहे सहा महिन्यान अंतर अजीवन सत्वाने सम्रुध्ध सा पूरक आहार द्यावा प्रभावी स्थनपाना साथी योग्य लैचिंग सर्वात महत्वाचे आहे कमी दूध मिलेल बालाचे तोंड एरोलाचा खालचा भागाला जोडले पाहीजे त्या मुले बालाला पुरे से दूध मिलेल एरोला मंजे स्तनागरा भोतीचा गड़त भाग इतर ट्यूटोरियल मधे स्तनपानाचा तंत्राची चर्चा केलिया है सहा महिने पूर्ण जाल्यावर बालाची पोष्णाची गरज जपाट्याने वाडते या टप्यावर केवल स्तनपान पुरे से नाही मनुन स्तनपाना सोबत आहार कसा घ्यावा याची ओलक करुन द्यावी बालाचे वई साहा महिने पूर्ण होताच ते सुरू झाले पाहिजे साहा महिने वई मंजे बालाचा अयुशाचा साव्या महिनाची सुर्वात असा होत नाही याचा अर्थ तिने साहा महिने पूर्ण केले आहेत आणि तीचा आयुशातिल सात्वा महिना सुरू झाला आहे। तसेच वयानुसार अन्नाचे प्रमान आणि अन्नाचा घटपना बदल्ला पाहिजे। बालाचा आहरात विविद खाद्य गटांचा समावेशा सावा। पहिला अन्न गट मंजे स्तनपान। धान्य, मुले, कंद हा दुसरा अन्न गटा है। शेंगा, बिया आणि बेदाने हा तीसरा अन्न गटा है। चवथा अन्न गट मंजे दुग्धजन्य पदार्थ। माउस, मासे आणि चीकन हा पाचवा अन्न गटा है। अंडी हा सहवा अन्न गटा है। अ जिवन सत्वाने सम्रुद्ध फळे आणी भाजा हा साथवा अन्न गटा है शेवटी आठवा अन्न गट मंजे इतर फळे आणी भाजा आदर्श पने बालाचा आहारात सर्व आठ अन्न गटांचा समावेश असने अवश्यका है हे सर्व पदार्थ बालाचा वाढ़ीला मदत करनारे पोशन घटक देतात पूरक आहराचा तपशिलांची चर्चा दूसर्या टुटोरियल मधे केली आहे आता बालान ना कोंते पूरक आहार द्यावेद ते पाहू सहा महिने ते पाच वर्षा पर्यंत आयन फॉलिक आसिड पूरक टोनिक द्यावे हे आरोग्य कर्मचार्यान नी आठ उड़्या तून दोन्दा बालानना द्यावे अ जीवन सत्व असलेले पूरक्टॉनिक वर्षा तुन दोंदा द्यावे हे पूरक्टॉनिक 9 महिने ते 5 वर्ष वया परियंत दिले जाते पूरक्टॉनिक आरोग्य सेवा प्रदा त्याच्छा मार्ग दर्शना खाली द्यावे अतिसार जालेल्या बालावर उपचार करने साथी आपन आता ENA पाहणारा होत अतिसार हे कुपोशनाचे प्रमुक कारणा है या मुले शरीराथ पानी कमी होते आणी सोडियमानी पोटेशियमचे असंतुलन होते गंभीर प्रकरणान मधे बाल मुरुत्यु देखिल हो शकतात मनुन अतिसारावर उपचार करने फार महत वाचे आहे OARS अनी जिंक हे पूरक टॉनिक अतिसारावर उपचारा साथी मदद करतात OARS मन्जे ओरल रिहाइडरेशन सॉल्ट ते शरीरा तिल पाणी आणी सोडियम आणी पोटैसियम भरून काड़ते हे पाकिटा मधे पावडर चा रूपात बाजारात सहज उपलबधा है एक लिटर उकल लेल्या आणी थंड केलेल्या पाण्यात OARS चे एक पाकिट मिस्रा आणी वापरा OARS सोबत जींग हे पूरक टोनिक देखिल आवश्यका है जींग हे कालावधी वारमवारता आणी मुलान मधे अतिसाराचे तीवरता कमी करते त्या मुले बालाची रोग प्रतिकार शक्ती सुधारते ते चवुदा 25, 21,21 वए देले पाहीजे सः महिनान पेक्षा कमी वयाच्या बालक आन दररोज 10 मिली ग्राम जींग द्यावे सः महिने किम्वा त्याहु नधिक वयस्लेल्यानना दररोज 20 मिली ग्राम जींग द्यावे एका लहान चमचात जहिंग चा गोल्या आईचा दुधात किम्मा O.R.S. मधे विर्गलवा आपन उकललेले आनी थन्ड केलेले पानी देखिल वापरुषक्ता O.R.S. किम्मा जहिंग चा गोल्या आरोग्य सेवा प्रदात्याचा सल्ला घेतल्या नंतरस द्याव्यात ORS आणि जिंग सोबतच सहा महिन्या पेक्षा कमी वयाच्या बालाना स्थनपान करावे सहा ते 24 महिन्याच्या बालाना स्थनपान आणि पूरका हार दिला पाहिजे लक्षा ठेवा कि आजार पनात बालाला वारमवार स्थनपान दिले पाहिजे હે જલત પણે રોગ મુક્તકરનાસ અણી વજં વાડન્યાત મદત કર્તે त्या मुले आजारी बाळाला ही आराम मिलतू स्थनपाना सोवत प्रत्तेक बाळाला कांगारू मदर केर प्रदान केली पाही जी कांगारू मदर केर ची शिफारस कमी वजनाचा बाळान साथी देखिल केली जाते कांगारू मदर केर बद्दल आणकी एका टुटोरियल मदे चर्चा केली आहे जर बाल सहा महिन्यान पेक्षा मोठे असेल तर अन्न दिडपट वाडभा बरे होन्याच्या कालावधी दर्म्यान बालाची भूग परताल्यावर हे करा बालाला विविधा प्रकार्चे पदार्थ देऊन खान्या साथी प्रोच साहित करा त्याच्या भूगेच्या संकेता नुसार तिला टाइप एक आणी टाइप दोन पोशक आहार दिया टाइप एक आणि टाइप दोन पोशक तत्वान बद्दल दुसर्या टुटोरियल मधे अधिक चर्चा केली आहे गंभिर परिस्थितित आई ने ताबड तोप आरोग्य कर्मचार्यांसा सल्ला घ्यावा आरोग्य कर्मचार्यांनी तीवर कुपोशित बालकांना एनार्सी कड़े पाठवावे एन आर्सी हे पोशन पुनर्वसन केंद्र आहे गंभिर कुपोशित बालकांसे आरोग्य पुनर्संचाईत करन्या साथी हे एक युनिट आहे हे केंद्र बालाना विशेश पोशन चिकित्छा प्रदान करते बालाने वयाची सहा महिने पूर्णकेले असल्यास त्यानना घरी बनवलेले जेवन खान्यास तयार करते हे मातानना स्तनपाना विशयी मुलांचे पोशन आणी बाल संगोपना विशयी शिक्षित करते बालाला निरोगी ठेवन्या साथी अत्यावशक पोशन करिया पाला ते बाला मधे कुपोशन रोखन्या साथी देखिल मदद करतात या सह आपन या टुटोरियल चा समापती कड़े पोहुच लुआ होत। सह भागा बद्दल धन्यवाद। कर दो कि अ कर दो अ कर दो की अ का दो कि अ झाल झाल